Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम अम्ब्रेला कट लहंगे की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे, वो भी डबल घेर में। बहुत ही खूबसूरत ये लहंगा बनकर तैयार हुआ है, तो वीडियो पूरा देखिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ये देखिए, मैंने इसे बनाने के लिए पाँच मीटर जॉर्जेट का कपड़ा लिया है और तीन मीटर मैंने अस्तर के लिए कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको हम लंबाई वाली साइड में फोर फोल्ड करके रखेंगे। ये देखिए, मैंने इसको फोर फोल्ड करके रख लिया है। ये हमारे कपड़े की फोर लेयर रहेंगी। ये हमारी बंद वाली साइड है, बाकी ये तीनों साइड हमारी खुली वाली साइड रहेंगी। अब हमें क्या करना है, जो हमारी बंद वाली साइड है उसको हम उठाएंगे और दूसरी तरफ हम इसको इस तरह से सेट करके रखेंगे और कपड़े को हम अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे। जितना भी हमारा अंदर की तरफ कपड़ा इकट्ठा हुआ उसको हम सेट कर लेंगे। उसके बाद में हमें कमर का नाप चाहिए, उसके बाद में हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो जो हमारा कमर का नाप रहेगा उसका हम आठवां भाग निकाल के निशान लगाएंगे, क्योंकि हमारा कपड़ा एट फोल्ड हो गया है। जैसे हमारी कमर का साइज़ अगर बत्तीस है तो उसका हम आठवां भाग निकालेंगे तो चार इंच आएगा। बत्तीस का हम आधा करेंगे सोलह, सोलह को फिर हम चौथा भाग निकालेंगे तो हमारा चार इंच आएगा। तो इस तरह से हम देखेंगे कब जहाँ पर हमारा इंची टेप चार इंच पे दोनों तरफ सेट हो रहा है वहीं पे हम निशान लगाएंगे और ऊपर कॉर्नर से हम कॉर्नर से हम इस निशान को नाप लेंगे। जहाँ तक भी ये आएगा वहाँ पे हम गोलाई में निशान लगाएंगे। तो ये हमारा पाँच इंच आ रहा है। तो इस तरह से पाँच इंच पे हम गोलाई में निशान लगा लेंगे और हाफ इंच हमें मार्जिन के लिए चाहिए, तो साढ़े पाँच इंच पे हम डार्क निशान लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने साढ़े पाँच इंच पे इसको निशान लगाया है। उसके बाद में हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो जो तैयार लंबाई हमें चाहिए वो चाहिए चालीस इंच। उसमें हम ऊपर की तरफ डेढ़ इंच का बेल्ट लगाएंगे, तो डेढ़ इंच हम माइनस कर लेंगे, तो ये हमारा हो जाएगा साढ़े अड़तीस इंच। उसमें हम एक इंच प्लस करेंगे ऊपर नीचे सिलाई के लिए, तो साढ़े उनचालीस इंच पे हम निशान लगाएंगे लंबाई वाली साइड में। और इस तरह से इंची टेप को थोड़ा थोड़ा ऊपर से उठाते हुए गोलाई में हमें निशान लगा लेने हैं। अब इस निशान को हम डार्क कर लेंगे। ये देखिए, ये मैंने निशान लगाया है। यहाँ पे हमें कटिंग करनी है और नीचे की तरफ इतनी सी दूर में हमारा कपड़ा कम रह गया है, यहाँ पे हम जॉइंट लगाएंगे। सबसे पहले हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
और साइड से हम कपड़ा उठाएंगे और जितना हमारे, हमें कपड़े की ज़रूरत है उतना हम कट करके यहाँ पे जॉइंट लगा लेंगे। ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। इस तरह से इसको नीचे की तरफ रखेंगे, हाफ इंच सिलाई में इसको दबाते हुए रखेंगे। उसके बाद में हम इसकी गोलाई में कटिंग कर लेंगे। उसके बाद में हमें क्या करना है, इसकी सिलाई कर लेनी है। और ऊपर की तरफ जो हमने निशान लगाया था वहाँ से भी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमारे कमर का जो साइज़ है उसको हम नाप लेंगे। जितना भी हमारा कमर का साइज़ रहेगा उसके, उससे कम से कम हमें डेढ़ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा चाहिए। अगर ये कम पड़ रहा है आपको तो हाफ इंच की आप इसमें गोलाई और कर सकते हो। ये देखिए ये मैंने लाइनिंग पे भी कटिंग कर ली है। लाइनिंग पे हमें किस तरह से कटिंग करनी है, सेम तरीके से इसको तिकोना फोल्ड करके रखना है। और उसके बाद में हमें जो हमारा कमर का साइज़ है उसका हमें सिर्फ फोर्थ भाग निकाल के गोलाई में निशान लगाना है ऊपर की तरफ। और जो मेन फैब्रिक में हमारी जो लेंथ रहेगी उससे हमें करीब डेढ़ इंच इसकी लेंथ कम रखनी है। ये हमने बेल्ट के लिए कपड़ा कट किया है। तो जो हमारा मेन फैब्रिक रहेगा उसको हम ऊपर की तरफ से दोनों पार्ट को नाप लेंगे। जितना भी ये मतलब जिस जितनी भी इसकी लंबाई आएगी उसकी लंबाई के हिसाब से हम बेल्ट की लंबाई कट करेंगे। करीब डेढ़ से दो इंच कपड़ा हम एक्स्ट्रा लेंगे और इसकी चौड़ाई हमने रखी है चार इंच। अब हम इनकी सिलाई करेंगे। तो ये जो हमारा अस्तर के लिए जो कपड़ा है ये दोनों पार्ट को हम जॉइंट करेंगे। ये हम सिर्फ एक साइड में ही जॉइंट करेंगे, दूसरी साइड में हम सिलाई नहीं लगाएंगे। लाइनिंग के लिए जो कपड़ा होता है उसका अर्ज कम होता है, तो इसमें मैंने जोड़ लगाया है। तो ये देखिए मैंने इसकी एक साइड में सिलाई कर ली है, दूसरी साइड में हमने खुला रखा है इसको। सेम तरह से जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको भी हमें एक साइड से सिलाई कर लेना है, सीधी वाली साइड अंदर की तरफ करके। ये देखिए मैंने इसकी भी सिलाई कर ली है, दूसरी साइड से हमने इसको खुला रखा है। अब हम मेन फैब्रिक को और अस्तर वाला जो हमारा कपड़ा है उसको इस तरह से सेट करके पिन अप कर लेंगे और एक सिलाई हम ऊपर की तरफ इसके ऊपर लगा लेंगे। सीधी वाली जो साइड है मेन फैब्रिक की वो हमें ऊपर की तरफ ही रखनी है।
ये देखिए, लाइनिंग के कपड़े को और मेन फैब्रिक के कपड़े को जॉइंट से जॉइंट हमने मिला के पिनअप किया हुआ था। ये हमने इसकी सिलाई कर ली है। उसके बाद में कपड़े की सीधी वाली साइड अंदर की तरफ रखनी है और चारों कपड़ों को हमें पकड़ के यहाँ पे एक साइड में सिलाई लगानी है। यहाँ पे हम चैन चैन लगाएंगे। तो चैन जहाँ तक हमें चाहिए वहाँ तक हम निशान लगा लेंगे। ये मैंने चार इंच तक निशान लगाया है। हम सिर्फ चैन चार इंच तक ही रखेंगे। तो चारों कपड़ों को एक साथ पकड़ना है और जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ से करीब डेढ़ इंच नीचे तक हमें कच्ची सिलाई लगा लेनी है। अब इस कपड़े को हम इस तरीके से रखेंगे और इस तरह से इस सिलाई को खोल के रखेंगे और चेन की सीधी वाली साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है, उल्टी साइड हमारी ऊपर की तरफ रहेगी। और जहाँ पे हमने निशान लगाया था वो निशान हम ऊपर की तरफ भी लगा लेंगे। हम इस चेन को इस निशान तक सिर्फ हम जॉइंट करेंगे। आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। यहाँ से हम चेन को घुमा लेंगे और एक सिलाई हम और लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने इसको सील लिया है। जितनी भी नीचे हमारी एक्स्ट्रा चैन है उसको हम कट कर लेंगे। उसके बाद में हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ सिलाई करेंगे। तो जो हमारा मेन फैब्रिक है सबसे पहले हम उसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। चारों पार्ट को हम एक साथ सिलाई नहीं लगाएंगे, वरना कपड़े में बहुत ज़्यादा खिंचाव आ जाएगा। सबसे पहले हम जो मेन फैब्रिक है उसको सील लेंगे। इसके बाद में हम अस्तर वाले कपड़े की सिलाई करेंगे। तो सब एक से डेढ़ इंच के करीब हमें चारों कपड़ों को एक साथ सिलना है। उसके बाद में हम अस्तर के कपड़े की सिर्फ सिलाई करेंगे और जो मेन फैब्रिक है उसको इस तरीके से सेट करके रखेंगे अंदर की तरफ और सिर्फ अस्तर के कपड़े के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने इसको सिल लिया है। अब हम क्या करेंगे, सीधी वाली साइड इस तरह से खोल के रखेंगे और जहाँ तक हमें चेन मतलब लगाई है वहाँ तक हमने जो कच्ची सिलाई लगाई थी उसको हम खोल लेंगे। ये देखिए, मैंने सिलाई को खोल लिया है और ऊपर की तरफ जितने भी चैन एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर लेंगे। ये चैन हमारी लग के रेडी है। इसके बाद में हम बेल्ट इसमें अटैच करेंगे। तो बेल्ट के लिए जो हमने कपड़ा लिया है उसको हम half half inch double fold करेंगे अंदर की तरफ और एक सिलाई ऊपर की तरफ लगा लेंगे। ये सब सिर्फ हम एक साइड में लगाएंगे अभी। ये देखिए, मैंने सिलाई लगा ली है और इस तरह से रखेंगे। जो हमने बेल्ट के लिए पट्टी कट की है उसकी सीधी वाली साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और हाफ इंच कपड़ा ऊपर की तरफ छोड़ते हुए हमें सिलाई लगानी है।
ये देखिए मैंने सिल लिया है और लास्ट में कॉर्नर पे हमें एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखते हुए एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। उसके बाद में हमें इसको भी डबल फोल्ड करना है और एक सिलाई लगा लेनी है। ये कपड़ा जितना हमें चाहिए उतना ही हमें एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए मैंने इसको सिल लिया है। उसके बाद में हम इसको ऊपर से एक सिलाई और लगा लेंगे। अब हम बेल्ट के कपड़े को ऊपर की तरफ खोलेंगे और ऊपर की तरफ हमें हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करना है और जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है वहाँ पे ऊपर की तरफ सीधी वाली साइड में हम एक सिलाई चारों तरफ और लगा लेंगे। ये देखिए मैंने बेल्ट लगा ली है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये बेल्ट लग के तैयार हुई है, आप देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा अस्तर का जो कपड़ा रहेगा उसको हम हाफ हाफ इंच अंदर की तरफ दो बार फोल्ड करके एक सिलाई लगा लेंगे चारों तरफ इसको। ये देखिए मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है और जो हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर हम पीको करेंगे। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये वीडियो प्लीज़ कमेंट में बताना ज़रूर। तो ये देखिए कुछ इस तरह से बन के ये तैयार दिखेगा। नीचे की तरफ हम पीको करेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.